Hello everyone, welcome to lesson session academy. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास सिक्स की Civics का चैप्टर 1 अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी करेंगे। देखिए, डाइवर्सिटी होती है विविधता या फिर विभिन्नता। कैसे हम लोग एक दूसरे से देखने में अलग हैं, हमारे रहने सहने का तरीका एक दूसरे से अलग है, हमारा खान पान पहनावा सब क्या है एक दूसरे से अलग है। तो इस, इसी को हम लोग डाइवर्सिटी कहते हैं और इस चैप्टर में हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखिए, स्टार्टिंग में बताया हुआ है कि अपने क्लासरूम में देखो क्या कोई पर्सन है जो एग्जैक्टली आपकी तरह दिखता है। इस चैप्टर में आप देखोगे कि कैसे जो लोग हैं वो एक दूसरे से कई सारे वेज में डिफरेंट है, ना सिर्फ देखने में बल्कि वे लोग डिफरेंट रीजन से बिलोंग करते हैं, उनका कल्चर अलग है और उनका जो रिलीजियस बैकग्राउंड है वो भी अलग है। लोग अलग-अलग धर्मों को मानते हैं और ये जो डिफरेंसेस होते हैं ये हमारी लाइफ को बहुत ज़्यादा एनरिच बनाते हैं और हमारी लाइफ में एक्साइटमेंट लाते हैं और फ़न लाते हैं। तो देखिए, ये जो डिफरेंट पीपल होते हैं जो डिफरेंट काइंड ऑफ बैकग्राउंड से आते हैं, जिनका डिफरेंट रिलीजन होता है और कल्चर होता है, ये क्या करते हैं, इंडिया को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और डाइवर्स बनाने में हेल्प करते हैं। और जो डाइवर्सिटी है वो हमारी लाइफ में क्या ऐड करती है और इंडिया ऐसा कैसे बना, यानी इंडिया इतना डाइवर्स कैसे बना, और क्या जितने भी तरह के डिफरेंसेस हैं क्या वो डाइवर्सिटी का ही पार्ट है और डाइवर्सिटी क्या यूनिटी का पार्ट बन सकती है। ये जितने भी क्वेश्चंस हैं इसके आंसर्स हमें इस चैप्टर में मिलेंगे। तो आइए इस चैप्टर को पढ़ते हैं। देखिए, इस चैप्टर में यहाँ पे स्टार्टिंग में तीन पिक्चर्स दी हुई है जो कि तीन बच्च अलग-अलग बच्चों ने बनाई है, जो कि आपके ही एज ग्रुप के हैं। अगर आप सिक्स क्लास में हो तो ये तीन पिक्चर्स हैं, ये क्या है, तीन सिक्स क्लास के अलग-अलग बच्चों ने बनाई है। और ये जो एम्प्टी बॉक्स है यहाँ पर क्या करना है, आपको अपने पिक्चर यहाँ पे बना के लगानी है। तो क्या आपकी जो ड्राइंग है वो किसी के भी सिमिलर है? ये जो तीनों ड्राइंग्स हैं ऊपर वाली, क्या आपकी ड्राइंग किसी के सिमिलर है? तो इसके चांसेस बहुत ही कम होंगे कि आपकी जो ड्राइंग है वो इनके सिमिलर हो। क्यों? क्योंकि हम सबका क्या होता है, एक यूनिक ड्राइंग स्टाइल होता है। हम लोग एक दूसरे की तरह एग्जैक्टली नहीं दिखते, बल्कि हम लोग क्या करते हैं, अलग-अलग लैंग्वेजेस भी बोलते हैं, हमारा जो कल्चरल बैकग्राउंड होता है वो भी अलग होता है और जो हमारे रिलीजियस रिचुअल्स होते हैं वो भी क्या होता है, हमारा अलग होता है। तो आप लोग देखते होंगे कि आपके घर में कोई और लैंग्वेज बोलते हैं, आपका जो रिलीजियस कल्चर होता है वो भी क्या होता है, अलग-अलग होता है। सबके घर में अलग-अलग फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं, लैंग्वेजेस अलग-अलग बोलते हैं। तो देखिए, यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन आपको अपने बारे में फिल करनी है, एक एक्टिविटी दी हुई है। When I go out I like wearing, तो जब मैं बाहर जाती हूँ या जाता हूँ तो मुझे क्या पहनना पसंद है। तो यहाँ पर सबके आंसर जो होंगे वो अलग-अलग होंगे। कोई जीन्स टॉप बोलेगा तो कोई जीन्स शर्ट बोलेगा, तो कोई फ्रॉक बोलेगा, कोई स्कर्ट बोलेगा। तो सबकी यहाँ पे क्या होगी, चॉइसेस अलग-अलग होंगी। नेक्स्ट है at home I speak in, तो जब मैं घर पर होती हूँ या होता हूँ तो मैं बोलता हूँ, क्या बोलता हूँ। तो यहाँ पर सबकी लैंग्वेज जो होगी वो भी अलग अलग होगी। कोई बच्चा गुजरात का होगा तो वो उसकी घर, वो घर पे क्या बोलेगा, गुजराती बोलेगा। कोई बच्चा पंजाब का होगा तो पंजाबी बोलेगा, कोई राजस्थान का होगा तो वो राजस्थानी बोलेगा। ओके, कोई महाराष्ट्र का होगा तो महारा-, मराठी बोलेगा। तो इस तरह से यहाँ पे भी सब जो सबके आंसर होंगे वो भी क्या होगा, अलग अलग होगा। माय फेवरेट स्पोर्ट इज़, तो देखिए यहाँ पे जो फेवरेट स्पोर्ट होगा बच्चों का वो भी क्या होगा, आप सबका अलग अलग होगा। किसी का वॉलीबॉल होगा, किसी का फुटबॉल होगा, किसी का बैडमिंटन होगा, किसी का क्रिकेट होगा, है ना। I like reading books about, और मुझे बुक्स पढ़ना पसंद है। तो यहाँ पर भी सबकी चॉइसेस जो होंगी वो अलग अलग होंगी। तो इस तरह क्या होता है, हम सब जो है एक दूसरे से अलग है, हमारी पसंद नापसंद, बोलने का तरीका और हमारा जो कल्चर है, पहनावा, पसंद, ये सब क्या हम सबका अलग अलग होगा। तो अब अपने टीचर से पूछो कि कितने आंसर्स हैं जो आपके सिमिलर हैं, क्या कोई है उस लिस्ट में जिसका आंसर आपके आंसर से एग्जैक्टली मैच करता है सारे आंसर्स। तो प्रोबेबली नॉट, शायद नहीं, क्योंकि सबकी चॉइसेस तो सेम नहीं हो सकती, सबकी चॉइसेस क्या होंगी, अलग अलग होंगी। बट हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि आप में से कुछ के जो कुछ आंसर्स हो वो सिमिलर हों। तो कितने सारे लोग हैं जिनको सेम तरीके की बुक पढ़ना पसंद है और कितने सारे लोग हैं जो सेम लैंग्वेज बोलते हैं। आपकी क्लास में जितने बच्चे हैं वो कितने ऐसे बच्चे हैं जो सेम लैंग्वेज बोलते हैं। तो अब आपको पता चल गया होगा कि आप जो है कैसे कई सारे वेज में आपके जो क्लासमेट्स हैं उनसे क्या हैं आप डिफरेंट हैं। तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है मेकिंग फ्रेंड्स, यानी दोस्त बनाना। तो हम लोग कैसे लोगों को दोस्त बनाते हैं? क्या आपको ये ईजी लगता है किसी ऐसे पर्सन को फ्रेंड बनाना जो कि आपसे टोटली डिफरेंट हो? यहाँ पर एक स्टोरी दी हुई है, उसको पढ़ो और इसके बारे में सोचो। तो देखिए यहाँ पर एक स्टोरी दी हुई है, एक बच्चा है जो कि साइकिल चलाता है और एक बच्चा है जो कि वो न्यूज़पेपर बेचता है। कहाँ पे? जनपद क्रॉसिंग पे, जो कि बहुत ही ज़्यादा बिजी इंटरसेक्शन है। ओके, तो साइकिल चलाता है बच्चा, वो जब भी यहाँ से पास होता है तो जो बच्चा न्यूज़पेपर बेचता है वो उसके पास दौड़ कर आता है, हाथ में न्यूज़पेपर लिए हुए। और कै-, कैसा न्यूज़पेपर होता है वो? इंग्लिश न्यूज़पेपर होता है। ओके, तो क्या करता है वो जो इवनिंग की हेडलाइन होती है उसको मिक्स करके हिंदी और इंग्लिश वर्ड में मिक्स करके उसको तेज तेज चिल्लाता है। ओके, तो एक दिन वो साइकिल वाला बच्चा क्या करता है, वहाँ पे स्टॉप हो जाता है और उससे हिंदी न्यूज़पेपर माँगता है। तो उसका माउथ क्या होता है, बिल्कुल खुला का खुला रह जाता है। तो बोलता है you mean you know Hindi, he asked. तो पूछता है कि इसका मतलब आपको हिंदी आती है? तो बोलता है of course I said I paid for the paper. Of course मुझे हिंदी आती है और मैंने हिंदी न्यूज़पेपर के लिए तुम्हें पैसे दिए हैं। तो फिर वो पूछता है कि why, what do you think.
क्यों तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? वो रुकता है और कहता है कि आप जो है मुझे अंग्रेज जैसे लगते हो और आप कहते हो कि आप जो है हिंदी पढ़ सकते हो। तो बोलता है ऑफ कोर्स मैं हिंदी पढ़ सकता हूँ। और उसने बहुत ही मतलब उत्सुकता से ये जवाब दिया, उसके अंदर पेशेंस नहीं रह गया था क्योंकि उसको लगा कि मुझे हिंदी आती है और ये कैसे कह रहा है कि मुझे हिंदी नहीं आती। तो बोलता है I can speak read and write Hindi, मतलब मैं हिंदी पढ़ सकता हूँ, बोल सकता हूँ और लिख भी सकता हूँ। और हिंदी जो है मेरे स्कूल में एक सब्जेक्ट था। तो जैसे वो सब्जेक्ट सुनता है वो पूछता है कि सब्जेक्ट, तो फिर बोलता है कि सब्जेक्ट मतलब ये क्या होता है। तो अब वो कैसे उसको एक्सप्लेन करे सब्जेक्ट को जो कि कभी स्कूल गया ही नहीं हो। तो बोलता है वेल इट इज़ समथिंग, ये कुछ होता है। जैसे ही वो इतना बोलता है लाइट जो होती है वो चेंज हो जाती है और पीछे शोर आने लगता है, जो गाड़ियों का हॉर्न बजता है और फिर उसको क्या होता है वो जाना पड़ता है वहाँ से। तो नेक्स्ट डे वो बच्चा फिर से वहाँ पर आता है और हाथ में हिंदी का न्यूज़पेपर लेकर स्माइल करते हुए बोलता है कि भैया आपका अखबार, अब बताइए ये सब्जेक्ट क्या चीज़ है। और ये जो इंग्लिश का वर्ड होता है वो उसके टंग से बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज सा फील होता है, ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा अजीब लग रहा हो। क्यों? क्योंकि देखिए जब हम ब्रिटिशर्स के रूल में हम लोग थे, जब ब्रिटिशर हम पे रूल कर रहे थे तो हम लोग क्या थे, उनके सब्जेक्ट थे, मतलब वो लोग हम पे रूल करते थे, इस तरह का कुछ था। तो ये जो सब्जेक्ट वर्ड था उसके मुंह से कुछ ऐसा ही सुनने में लगा। Oh it is just something to study, फिर वो बोलता है कि ये कुछ पढ़ने की चीज़ है और इतना बताता है। फिर रेड लाइट हो जाती है तो उनको बात जो है कंटिन्यू करने का मौका मिल जाता है। फिर वो उससे पूछता है कि क्या तुम कभी स्कूल गए हो? तो बोलता है, जो साइकिल चलाने वाला बच्चा होता है वो पूछता है अखबार बेचने वाले बच्चे से, क्या तुम कभी स्कूल गए हो? तो अखबार बेचने वाला बच्चा बोलता है नेवर, मतलब कभी नहीं। और वो प्राउडली बोलता है कि मैं जब से इतना सा था, मतलब वो उसकी साइकिल की जो सीट होती है उसे नाप कर कहता है कि जब मैं इतना सा था तब से मैं काम कर रहा हूँ। पहले मेरी मदर भी मेरे साथ आती थी, बट अब मैं जो है अकेले ही ये सारा काम कर सकता हूँ। तो जो साइकिल वाला बच्चा होता है वो पूछता है कि where is your mother now, तुम्हारी मम्मी जो है वो कहाँ है। तो इतना ही वो पूछता है, तब तक क्या होती है लाइट चेंज हो जाती है और उसको वहाँ से जाना पड़ता है। बट उसको पीछे से सुनाई देता है कि शी इज़ इन मेरठ, वो मेरठ में है और इतना ही उसको आवाज़ आती है और पीछे से बहुत ज़्यादा शोर होने लगता है। नेक्स्ट वो बच्चा फिर से आता है और बोलता है माय नेम इज़ समीर, मेरा नाम समीर है। नेक्स्ट वो उसको बोलता है और वो बहुत शाइली मतलब बहुत शर्मा के पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है। तो ये बहुत ही आश्चर्य वाली बात थी। जो साइकिल वाला बच्चा होता है वो बोलता है कि my name is Sameer too, मतलब मेरा भी नाम समीर है। तो दोनों का नाम क्या हुआ, समीर ही हुआ। तो बोलता है व्हाट, तो वो चौंक जाता है। तो उसकी आंखों में क्या होता है, एक चमक सी आ जाती है और वो कहता है कि क्या तुम्हें पता है कि हनुमान के जो फादर थे, जो पवन थे, उनका नाम भी समीर है, क्योंकि इस पवन को हम लोग क्या कहते हैं, समीर भी कहते हैं, पर्यायवाची शब्द है ना इसका। तो बोलता है कि ठीक है, अब से आप जो है समीर एक हो और मैं समीर दो हूँ। यानी जो साइकिल वाला बच्चा है उसको वो समीर एक नाम दे देता है और जो अखबार वाला बच्चा है वो समीर दो बन जाता है। फिर जो साइकिल चलाने वाला बच्चा होता है वो बोलता है हाथ मिलाओ समीर दो, यानी समीर दो मुझसे हाथ मिलाओ। तो वो उसके उसके जो छोटे छोटे हाथ होते हैं वो उसके हाथ में ऐसे समा जाता है जैसे कि चिड़िया के छोटे से बच्चे होते हैं ना, हाथ में आ जाते हैं बिल्कुल। तो उसके हाथ जो होते हैं वो साइकिल चलाने वाले बच्चे के हाथ में बिल्कुल ऐसे समा जाते हैं और उसके हाथ जो होते हैं वो काफ़ी गर्म होते हैं। वो जब साइकिल चला के चला जाता है तब तक उसकी जो गर्माहट होती है हाथों की वो उसको फील होती है। नेक्स्ट क्या होता है, दोनों दोबारा से मिलते हैं। तो इस बार जो अखबार बेचने वाला बच्चा था उसके फेस पे वो स्माइल नहीं होती जो यूजुअली उसके फेस पर होती है। वो बोलता है कि मेरठ में कुछ परेशानी है, मेरठ में कुछ ट्रबल है और कई सारे लोग जो हैं वहाँ पे राइट्स में मारे गए हैं। तो और जैसे वो इतना बोलता है, फिर जो साइकिल चलाने वाला बच्चा है वो हेडलाइन पे देखता है तो उसमें लिखा होता है कम्युनल राइट्स, तो फिर यानी सांप्रदायिक दंगे वगैरह जो होते हैं वो लिखा होता है। अखबार बेचने वाला बच्चा वो बोलता है कि I am a Muslim Sameer, मैं एक मुस्लिम समीर हूँ। और इतना वो बोलता है, फिर कहता है कि मेरे जो सारे लोग हैं वो कहाँ पर हैं, मेरठ में है। और इतना कहते हुए उसकी आँखें जो होती है वो टीयर से फिल हो जाती हैं, आंसू भर आते हैं उसमें। और जो साइकिल चलाने वाला बच्चा होता है वो उसके शोल्डर पे टच भी करता है, बट उसने जो अखबार बेचने वाला बच्चा है वो ऊपर उठकर नहीं देखता है। उसके बाद क्या होता है, वो बच्चा जो होता है अखबार बेचने वाला वो नेक्स्ट डे जो है वो क्रॉसिंग पर नहीं आया और इसके बाद वो फिर कभी नहीं दिखा। और अब कोई भी न्यूज़पेपर हिंदी का या फिर इंग्लिश का नहीं बता सकता कि मेरा समीर दो जो है वो कहाँ गया है। तो अब देखिए आपसे पूछा गया है कि name three ways in which Sameer एक एंड समीर दो वर डिफरेंट। तो आपको कोई तीन ऐसे वेज बताने हैं जिससे ये पता चलता हो कि समीर एक एंड समीर दो जो है वो अलग-अलग थे। और these differences prevent them from becoming friends. और ये जो डिफरेंसेस थे क्या दोनों को दोस्त बनने से रोक पाए? तो ऐसा तो नहीं था, दोनों जो है अच्छे दोस्त बन चुके थे। अब देखिए डिफरेंसेस की बात करते हैं। समीर एक जो है वो फैमिलियर था किससे, इंग्लिश से, जबकि समीर दो जो है वो क्या बोलता था, हिंदी बोलता था। दोनों ही जो है अपने घर पर अलग-अलग लैंग्वेजेस बोलते थे, बट स्टिल दोनों एक दूसरे से बात कर पाए क्योंकि दोनों ने एक दूसरे से बात करने की कोशिश की। ये इनके लिए बहुत ज़रूरी था कि दोनों एक दूसरे से बात कर सकें। अब देखिए दूसरा डिफरेंस ये है कि समीर एक और समीर दो जो है वो different religious and culture background से आते थे, क्योंकि समीर एक जो है वो क्या था, हिंदू था, समीर दो जो है वो एक मुस्लिम था। तो इस वजह से उनका जो रिलीजियस एंड कल्चरल बैकग्राउंड है वो भी क्या है, अलग-अलग है और ये जो है एक डाइवर्सिटी का पार्ट है। तो अब देखिए यहाँ पर आपको एक एक्टिविटी दी हुई है जिसमें आपको जो है फेस्टिवल्स की लिस्ट बनाने हैं जो कि समीर एक और समीर दो जो है वो सेलिब्रेट करते होंगे। तो समीर एक जो है वो हिंदू था तो वो कौन-कौन से फेस्टिवल सेलिब्रेट करता होगा, और समीर दो जो है वो मुस्लिम था तो वो कौन-कौन से फेस्टिवल को सेलिब्रेट करता होगा। समीर एक जो है होली, दिवाली, दशहरा इन सारे फेस्टिवल को सेलिब्रेट करता होगा, जबकि समीर दो जो है ईद, बकरीद, और जो उनका रमज़ान वगैरह आता है ऐसे फेस्टिवल को सेलिब्रेट करता होगा। तो क्या आप सोच सकते हो कि इसी ऐसी सिचुएशन के बारे में कि जब आप फ्रेंड बनाते हो और वो आपसे टोटली डिफरेंट हो और आपको जो है ऐसी कोई स्टोरी जो है वो डिस्क्राइब करनी है। तो अब देखिए आगे क्या बताया हुआ है, in addition to their diverse religious and cultural backgrounds there are other ways in which Sameer एक एंड समीर दो were different from each other. तो ये जो रिलीजियस और कल्चरल बैकग्राउंड की बात हो गई, इसके अलावा भी समीर एक और समीर दो जो है कुछ बातों में अलग थे। कैसे? फॉर एग्जांपल समीर एक जो है वो स्कूल जाता था, जबकि समीर दो जो है वो न्यूज़पेपर बेचता था। तो अब देखिए आगे बताइए कि समीर दो के पास जो है अपॉर्चुनिटी नहीं थी कि वो स्कूल जा सके। तो आपने ये भी देखा होगा कि आपके आसपास के जो एरिया है वहाँ पर कई सारे लोग होंगे जो गरीब होंगे, जिनके पास खाने के लिए और पहनने के लिए भी इनफ जो रिसोर्सेज होंगे वो अवेलेबल नहीं होंगे। कई बार तो इनके पास जो है रहने के लिए घर भी नहीं होते। तो this difference is not the same as the one we have seen earlier. तो देखिए जो डिफरेंस है ये जो हमने अभी देखा कि हमारे आसपास जो लोग हैं जिनके पास रहने के लिए और खाने के लिए और पहनने के लिए कपड़े या रहने के लिए जगह नहीं है, तो ये जो डिफरेंस है ये उस डिफरेंस से अलग है जो हमने अभी पहले देखा था, क्योंकि वहाँ पर क्या था, दोनों का जो कल्चरल बैकग्राउंड था वो भी अलग था, उनका रिलीजन अलग था और दोनों का जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन थी वो भी क्या थी, अलग थी। पर यहाँ पर देखते हैं कि दोनों जो है एक ही जगह पर रहते होंगे, हमारे आसपास के लोग रहते हैं वहीं पर हम रहते हैं, हमारे पास सारे सोर्सेज है, बट उनके पास क्या है, रहने और खाने के लिए भी नहीं है। तो ये सिचुएशन क्या है उससे टोटली डिफरेंट है। तो यहाँ पर हम लोग जो है वो डिफरेंस के बारे में बात नहीं कर रहे, बट हम लोग यहाँ पर इनइक्वालिटी के बारे में बात कर रहे हैं, असमानता के बारे में बात कर रहे हैं। असमानता या इनइक्वालिटी क्या होती है? Inequality comes about when a person does not have the resources and opportunities that are available to other person. तो इनइक्वालिटी ऐसी कंडीशन होती है जब किसी पर्सन के पास जो है रिसोर्सेज और अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल ना हो, जबकि दूसरे पर्सन के पास वो अवेलेबल होती है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इनइक्वालिटी कहते हैं। इनइक्वालिटी का एक दूसरा एग्जाम्पल जो है वो है कास्ट सिस्टम। कास्ट सिस्टम यानी जाति प्रथा। तो जाति प्रथा क्या होती है, इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो सोसाइटी जो होती है वो कई सारे ग्रुप्स में डिवाइड होती है और ये जो ग्रुप्स होते हैं किस पर डिपेंड होते हैं, उनके वर्क पर डिपेंड होता है। और लोग जो है इसी जो उनका काम होता है उसी में उनको ये माना जाता है कि आपको उसी ग्रुप में जो है वो रहना है और काम करना है। तो अगर आपके पेरेंट्स जो है पॉटर होंगे, पॉटर यानी कि कुम्हार जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, तो आप जो है वो पॉटर ही बन सकते हो, कुछ और नहीं बन सकते। ये जो सिस्टम है ये इरिवर्सिबल था, यानी आपको इसको चेंज नहीं कर सकते थे, आप जो आपको उसको फॉलो ही करना पड़ेगा। और जो है अगर आप पॉटर हो तो आप जो है कोई और प्रोफेशन को चूज़ नहीं कर सकते, चाहे आपके अंदर बेशक कितने भी टैलेंट हो। तो ये जो सिस्टम था ये क्या कहलाता था, कास्ट सिस्टम कहलाता है। And because you are not suppose to change your profession, और आप जो है अपने प्रोफेशन को चेंज नहीं कर सकते क्योंकि ये नेसेसरी हो जाता है कि आप जो है वही काम करो जो आपके बर्थ से डिसाइड हो चुका है, ना कि किसी और प्रोफेशन को आप चूज करो। और ये जो है एक इनइक्वालिटी की सिचुएशन को क्रिएट करता है, क्योंकि मान लो किसी बच्चे के पापा जो हैं वो पॉटर हों, बट वो बहुत अच्छा पढ़ाई में हो तो वो सीए बन सकता है या फिर मैथमेटिशियन बन सकता है। बट इनइक्वालिटी का जो सिस्टम है या फिर जो कास्ट सिस्टम है वो क्या करता है, इसको अलाउ नहीं करता कि वो किसी और प्रोफेशन में जाए, उसको पॉटर ही बनना पड़ेगा। तो इस तरह ये जो है इनइक्वालिटी को क्रिएट करता है और इसके बारे में आप जो है आगे के चैप्टर्स में और अच्छे से पढ़ोगे। तो अब देखिए आगे है what does diversity add to our lives, यानी जो डाइवर्सिटी होती है वो हमारी लाइफ्स में किन किन चीज़ों को ऐड करती है, क्या जोड़ती है उसमें। तो देखिए जैसे कि समीर एक और समीर दो जो है फ्रेंड्स बने, आपके भी कुछ फ्रेंड ऐसे होंगे जो आपसे जो है डिफरेंट होंगे, तो शायद आपने उनके यहाँ जो है खाना भी खाया होगा, उनके घरों में जो बनता होगा। अगर कोई गुजरात का होगा आपका फ्रेंड तो उसके यहाँ ढोकला वगैरह बनता होगा तो आपने वो कभी ट्राई किया होगा, या कोई साउथ इंडियन है तो फिर आपने उसके यहाँ इडली डोसा या फिर कुछ सांभर जैसी कोई रेसिपी होगी उसको ट्राई किया होगा। और ऐसे तो हम लोग करते हैं ना, मतलब जो दूसरी जगह के लोग होते हैं, हाँ लंच में क्या लेकर आए चलो ट्राई करते हैं। और हम लोग क्या करते हैं, डिफरेंट फेस्टिवल्स को भी सेलिब्रेट करते हैं। कोई मुस्लिम है तो फिर क्या करते हैं, हम उसके साथ ईद सेलिब्रेट करते हैं, ईद के टाइम पर हमें सेवइयाँ वगैरह देते हैं और हम लोग दिवाली के टाइम पर उनको मिठाइयाँ वगैरह खिलाते हैं। और हम लोग क्या करते हैं, उनके जो क्लोथ्स होते हैं जो पहनते हैं उसको भी ट्राई करते हैं। देखिए कई बार क्या होता है कि कोई गुजराती ड्रेस आती है तो हम लोग उसको ट्राई करते हैं कि इसको पहनते हैं, देखते हैं कैसा लगता है। राजस्थानी ट्राई करते हैं, पंजाबी में सूट वगैरह होते हैं पटियाला, उसको भी हम लोग ट्राई करते हैं, या फिर लड़के जो है कुर्ता पजामा वगैरह भी ट्राई करते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, जो उनके फेस्टिवल्स होते हैं उसको सेलिब्रेट करते हैं, क्लोथ्स को ट्राई करते हैं। और कई बार क्या होता है, हम लोग उनकी जो लैंग्वेज होती है उसको भी सीखते हैं। तो हम लोग ज़्यादा देखते हैं कि जो पंजाबी वगैरह होते हैं वो अपनी लैंग्वेज बोलते हैं, तो हम उनको भी सुनते सुनते कुछ ना कुछ वर्ड्स तो सीख ही जाते हैं। तो इस तरह जो डाइवर्सिटी होती है वो क्या करती है, हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट लाती है, फ़न लाती है, उसको डाइवर्स बनाती है और इंटरेस्टिंग बनाती है। क्योंकि अगर सब एक जैसे फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट करेंगे, एक जैसा खाना खाएंगे तो क्या होगा, लाइफ में बहुत ज़्यादा बोरियत सी आ जाएगी, तो इससे ज़्यादा फन नहीं होगा। बट सबका अलग अलग फेस्टिवल है, अलग कल्चर है, तो इससे क्या होता है, हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा फन आता है। तो अब देखिए यहाँ पर आपको एक एक्टिविटी दी हुई है, इसमें क्या करना है, आपको एक लिस्ट बनानी है उन फूड्स की जो कि आपने इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से जो होते हैं उसको आपने खाया होगा। तो जैसे अगर आप कभी साउथ इंडियन फूड को आपने ट्राई किया होगा, डोसा, या फिर गुजरात में आपने ढोकला वगैरह ट्राई किया होगा, पंजाब के छोले कुलचे कुछ भी ट्राई किया होगा, बिहार का लिट्टी चोखा, तो आपको क्या करना है, उसकी लिस्ट बनानी है।
और दूसरी लिस्ट आपको बनानी है कि आपको उस लैंग्वेज की बनानी है जो आपको अपने मदर टंग के अलावा आती हो। तो अगर आपको उसके एक दो वर्ड भी आते हैं तो उसको क्या करना है, आपको लिस्ट में डालना है उन सारे वर्ड्स को। तो अब देखिए आगे बताया हुआ है कि शायद आपको स्टोरीज़ को पढ़ना और स्टोरीज़ को सुनना जो है अच्छा लगता होगा और आपको एनिमल्स और घोस्ट को जो है एडवेंचर उनके बारे में करना, पता करना भी आपको अच्छा लगता होगा। और कई बार क्या करते हैं, हम स्टोरीज जो है बनाते हैं और उसको इंजॉय भी करते हैं, खुद से ही कोई स्टोरी क्रिएट कर लेते हैं और उसको एंजॉय करते हैं। तो कई सारे यंग लोग जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो हैप्पी फील करते हैं जब वो कोई अच्छी स्टोरी पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि स्टोरीज जो होती है उनको बहुत सारे आइडियाज़ देती है कि वो और सारी स्टोरीज जो है वो बना सकें या उनको लिख सकें। लोग जो है अपनी स्टोरीज़ में क्या लिखते हैं, जो उनको आइडियाज़ आते हैं। आइडियाज़ कहाँ से आते हैं? उनको आइडियाज़ आते हैं जिन प्लेसेस पे वो लोग जाते हैं, जिन बुक्स को उन लोग वो लोग पढ़ते हैं, या फिर उनके जो रियल लाइफ में क्या क्या सिचुएशन हो रही है, कौन कौन सा, किन किन चीज़ों को उन्होंने एक्सपीरियंस किया है, या फिर उनकी जो इमेजिनेशन होती है उसको बेस बना के वो लोग क्या करते हैं, अपनी स्टोरी को क्रिएट करते हैं। तो आगे देखिए बताया हुआ है कि मान लीजिए कोई पर्सन है जो कि फॉरेस्ट में रहता हो, तो वो क्या करेगा, जो एनिमल्स होंगे उनको अपनी स्टोरी का मेन सेंटर बनाएगा। तो अपनी स्टोरी में एनिमल्स की फ़ाइट और उनकी जो फ्रेंडशिप होगी उसके बारे में लिखेगा। जैसे कि आपने पंचतंत्र वगैरह पढ़ी होगी तो उसमें ज़्यादातर क्या है, एनिमल्स के बारे में जो स्टोरीज़ है वो दी गई हैं उसमें। और अगर कोई पर्सन है वो किंग वगैरह के जो अकाउंट हो उसको पढ़ेगा तो वो क्या करेगा, उनकी जो लव एंड ऑनर है किंग एंड क्वीन की उसके बारे में स्टोरीज़ लिखेगा। और कई सारे लोग क्या करते हैं, अपने चाइल्डहुड की मेमोरीज़ में बहुत ज़्यादा खो जाते हैं। वो क्या करते हैं, अपने स्कूल फ्रेंड्स और बचपन के जो लोग होते हैं उनके बारे में स्टोरीज़ को लिखते हैं। बेसिकली यही है कि कोई पर्सन जो कुछ भी अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस करता है, उसने देखा होता है, जिन प्लेसेस पे वो गया होता है, जैसी बुक्स पढ़ता है या फिर उसकी इमेजिनेशन जो होती है उसी के बेस पर वो क्या करता है, स्टोरीज़ को लिखता है। तो अब आप इमेजिन करो कि जितने भी स्टोरी टेलर्स या फिर राइटर्स हैं, जिनको भी आपने सुना है या फिर देखा है, अगर वो लोग फोर्स किए जाए कि उनको एक ही प्लेस पे रहना है, कैसे प्लेस पे रहना है जहाँ पर उनको सिर्फ दो तरीके के कपड़े पहनने हैं, रेड और वाइट, दो तरीके के उनको कपड़े पहनने हैं और उनको सेम तरीके के फूड खाना है, पोटैटो मतलब सिर्फ उनको आलू आलू खाना है, और उनको जो है दो तरीके के एनिमल्स की देखभाल करनी है, डियर की और कैट की। और उनको क्या करना है, एंटरटेन करने के लिए खुद को दो तरह की गेम खेलनी है, स्नेक और लेडर गेम खेलनी है। तो अगर राइटर्स ऐसे होंगे जो कि एक प्लेस पे रहते होंगे सारे के सारे और एक जैसे कपड़े पहनते हों, एक जैसी चीज़ें खाते हों, एक जैसे गेम खेलते हों, एक जैसे एनिमल्स के कांटेक्ट में आते हों, तो आपको क्या लगता है वो लोग जो स्टोरीज़ लिखेंगे वो कैसी होगी? क्या वो अच्छी होगी? क्योंकि सबकी स्टोरी क्या होगी, वो सेम होगी, तो आपको कोई मज़ा आएगा सबकी स्टोरी पढ़ के? सबका तो सेम ही लगेगा। तो I don't think कि आपको कोई भी स्टोरी जो है वो अच्छी लगेगी। तो अब यहाँ पे आपको एक एक्टिविटी दी हुई है जिसमें आपको इमेजिन करना है कि आप एक राइटर हो या फिर आर्टिस्ट हो जो कि इस प्लेस पे रहते हो जो कि ऊपर डिस्क्राइब किया गया है, यानी आप वैसे प्लेस पे रहते हो जहाँ पर आपको सेम तरह के कपड़े पहनने हैं, सेम तरह का खाना खाना है, सेम तरह की गेम खेलनी है, तो आप उस प्लेस पे रहते हो। तो आपको एक पिक्चर बनानी है या फिर एक स्टोरी लिखनी है कि अगर आप इस प्लेस पर हो तो आपको कैसा लग रहा है या फिर यहाँ की सिचुएशन जो है वो कैसी होगी, आपको इमेजिन करके इसको लिखना है या फिर बनाना है। दूसरा है, do you think you would enjoy living in place like this. क्या आपको लगता है कि आप किसी ऐसे प्लेस पर रहना जो है वो इंजॉय कर पाओगे? तो आप बताओ कि अगर आप किसी ऐसे प्लेस पे रहो जहाँ पे सब कुछ सेम सेम हो, सारे एक जैसे कपड़े पहनते हो, तो आपको अच्छा लगेगा वहाँ पे, आप इंजॉय कर पाओगे? आपको जो है पांच चीज़ों की लिस्ट बनानी है जो आपको लगता है कि अगर आप इस प्लेस पर रहोगे तो आप उसको मिस करोगे। तो आपको ये एक्टिविटी ज़रूर करनी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आप देखो आप किन किन चीज़ों को मिस करोगे। तो अब जो हमारा टॉपिक है वो है डाइवर्सिटी इन इंडिया, यानी भारत में विविधता। India is a country of many diversities. India में बहुत तरह की विविधता है। हम लोग डिफरेंट लैंग्वेजेस बोलते हैं, जितने भी स्टेट्स हैं इंडिया में सबकी क्या है अपनी अलग अलग लैंग्वेज है। हम लोग डिफरेंट टाइप के फूड खाते हैं, डिफरेंट फेस्टिवल्स को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं और डिफरेंट रिलीजन्स को हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। बट एक्चुअल में अगर हम लोग देखें तो हम लोग सेम तरह की ही चीज़ें करते हैं, बस उनको जो करने का वे होता है, जो तरीका होता है, वो हमारा क्या होता है, अलग होता है। कैसे, इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूँ। देखिए, हम लोग मंदिर जाते हैं, मंदिर में जाके पूजा करते हैं। जो मुस्लिम्स होते हैं वो लोग मस्जिद में जाके इबादत करते हैं और जो क्रिश्चियंस होते हैं वो लोग चर्च में जाके प्रे करते हैं। तो हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, सेम चीज़ ही कर रहे हैं। हम लोग भगवान से, अल्लाह से या गॉड से प्रे कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, इबादत कर रहे हैं। बस उनको करने का हमारा तरीका क्या है वो अलग है। बाकी जो चीज़ें हैं वो लोग हम क्या कर रहे हैं, सेम ही कर रहे हैं। तो अब हमारा टॉपिक है how do we explain diversity, यानी हम लोग डाइवर्सिटी को, विविधता को कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, कैसे इसको समझ सकते हैं। लगभग 200 साल पहले क्या था कि कोई भी ट्रेन नहीं थी, एरोप्लेन नहीं थी, बस और कार भी नहीं थे। बस और कार तो हमारी लाइफ का एक पार्ट नहीं बने थे। तो उस टाइम पर लोग जो ट्रैवल करते थे वो शिप्स में ट्रैवल करते थे, हॉर्सेस पे चढ़ के जाते थे या फिर कैमल पे जाते थे या फिर पैदल ही चल के एक जगह से दूसरी जगह जो है वो ट्रैवल किया करते थे। पर अक्सर देखा जाए तो ये जो यात्राएं थी या जो ट्रैवल ये लोग करते थे वो किस लिए करते थे, लैंड के सर्च में करते थे या फिर न्यू प्लेसेस के सर्च में कि उनको अच्छी कोई जगह मिल जाए, या फिर वो लोग ट्रेड करने के लिए, व्यापार करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे। और वो लोग क्या करते थे, वहाँ पर सेटल भी हो जाया करते थे। क्यों? क्योंकि उनको ट्रैवल करने में जब ये सारी चीज़ें नहीं थी, एरोप्लेन, बस, कार वगैरह, तो उनको ट्रैवल करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था। तो अगर वो एक जगह गए हैं तो वो सोचते थे कि यहाँ पर पहले रह के कुछ ट्रेड वगैरह अगर वो लोग करने के लिए गए हैं तो वो सोचते हैं पहले इसको यहाँ पे मतलब ट्रेड किया जाए, उसके बाद ही अपने घर वापस आया जाए। तो वो लोग क्या करते थे, एक प्लेस पे बहुत लंबे समय के लिए वहाँ पे रुकते थे।
तो जब वो लोग रहते थे तो कई बार वो लोग क्या करते थे, वहाँ पे लंबे समय के लिए रुक जाते थे। और कई बार तो क्या था, बाढ़ और सूखा जैसी चीज़ें आ जाती थी, तो उस टाइम पर लोग क्या करते थे, उनको खाना नहीं मिलता था, तो वो लोग नए प्लेस पे खाने की सर्च में जो है वो चले जाते थे या फिर काम की सर्च में एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। कई बार जो है वॉर वगैरह हो जाती थी, तो इससे बचने के लिए भी लोग जो है दूसरे प्लेस पे जाया करते थे। तो समटाइम्स क्या होता है, as they begin to make their homes in new places, people begin to change a little and other times they manage to do things in the old ways. कई बार वो क्या करते थे, जब वो नई जगह जाते थे तो कुछ लोग तो क्या करते थे, चीज़ों को नए तरीके से स्टार्ट करते थे, और कई बार क्या करते थे, कुछ चीज़ों को वो लोग अपने पुराने तरीके से ही करते थे। जैसे कि अगर कोई पर्सन जो है वो पंजाब से दिल्ली आता है या फिर पंजाब से वो यूपी जाता है, तो कुछ चीज़ें तो वो पंजाब वाली ही करेगा और कुछ चीज़ें जो है वो वहाँ पे खाना, कल्चर या फिर जो कपड़े पहनने का स्टाइल होगा वो क्या करेगा, यूपी या फिर दिल्ली का वो अडेप्ट कर लेगा, और कुछ चीज़ें उसकी जो होंगी वो पंजाब की ही होंगी। एक जगह से दूसरी जगह की जो म्यूज़िक, कल्चर, रिलीजन, फूड, ये जो भी होता है वो मिक्स हो जाता है। तो इस तरह से एक न्यू जो है कल्चर बनता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, मिक्स कल्चर बोलते हैं, यानी मिक्सिंग ऑफ कल्चर्स बन जाता है और ये एक नए तरीके का कल्चर होता है। तो जो किसी प्लेस की हिस्ट्री होती है वो बताती है कि वहाँ पर किन किन कल्चर का इन्फ्लुएंस है, वहाँ के लोग जो है उनकी लाइफ पर किन किन कल्चर्स का इन्फ्लुएंस हुआ है, किन किन कल्चर्स का उन पर प्रभाव पड़ा है, ये बात जो है वहाँ की हिस्ट्री बताती है। और इस तरह जो यूनिक हिस्ट्रीज़ होती है उस प्लेस की, वो क्या करती है, उस रीजन को या उस प्लेस को बहुत ज़्यादा डाइवर्स बनाती है। तो जो प्लेसेस जो होते हैं डाइवर्स किसकी वजह से होते हैं, उनकी यूनिक हिस्ट्रीज़ की वजह से बहुत ज़्यादा डाइवर्स होते हैं। सेम इसी तरीके से जो डाइवर्सिटी होती है, जब लोग किसी ज्योग्राफिकल एरिया में जाते हैं और वहाँ की लाइफ्स को अडेप्ट करते हैं तो क्या होता है, तो भी डाइवर्सिटी वहाँ पर ज़्यादा होती है। तो एग्जाम्पल दिया हुआ है कि living near the sea is quite different from the living in a mountainous area. कोई पर्सन जो कि सी के पास रहता और कोई पर्सन जो माउंटेनियस एरिया में रहता हो, तो दोनों के लिविंग स्टाइल में क्या होगा, बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा। तो दोनों के क्या होगा, क्लोथिंग स्टाइल में डिफरेंस होगा, उनके ईटिंग हैबिट्स में डिफरेंस होगा, और इवन वो जो काम करेंगे उसमें भी क्या होगा, एक डिफरेंस होगा। दोनों जो है अलग अलग तरह के काम करेंगे, क्योंकि जो पर्सन सी के पास में रहेगा वो क्या करेगा, वो मछली वगैरह या फिशिंग वगैरह करते हैं, वो इन जैसे एक्टिविटीज़ में वो इन्वॉल्व होगा। और जो पर्सन माउंटेनियस एरिया में होगा वो क्या करेगा, आ, वो बकरी वगैरह चराते हैं, भेड़ चराते हैं, तो वो ऐसी एक्टिविटीज़ में वो ज़्यादा इन्वॉल्व होगा। तो एग्जाम्पल एक और दिया हुआ है, in cities it is often easy to forget how closely people in lives are tied to their physical surrounding. तो आगे बताया हुआ है कि कैसे जो शहरों में लोग होते हैं, जो सिटीज़ में लोग रहते हैं, वो कैसे अपने फिजिकल सराउंडिंग्स को भूल जाते हैं कि उनकी जो लाइफ है वो कैसे उनकी फिजिकल सराउंडिंग से किस तरह जो है वो टाई है या फिर जुड़ी हुई है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए जो सिटीज़ में लोग होते हैं, जो अर्बन एरियाज़ में लोग रहते हैं, वो लोग क्या करते हैं, खुद के तो वेजिटेबल वगैरह वो लोग ग्रो नहीं करते, तो वेजिटेबल्स के लिए, ग्रेन के लिए वो क्या करते हैं, उसको बाय करते हैं। कहाँ से? मार्केट से, इंस्टीड ऑफ ग्रोइंग। तो वो लोग क्या करते हैं, उसको ग्रो नहीं करते बल्कि उसको क्या करते हैं, मार्केट से या किसी भी मॉल से वो लोग फूड और वेजिटेबल्स को वो लोग बाय करते हैं और जितनी भी गुड्स की उनकी ज़रूरत पड़ती है उसको वो लोग क्या करते हैं, बाय ही करते हैं। जबकि कोई पर्सन जो विलेज में होगा वो क्या करेगा, उसकी खेती करेगा, उसको उगाएगा और फिर उसको यूज करेगा। तो अब देखिए आगे का जो है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे और उसमें देखेंगे कैसे लद्दाख और केरला जो कि इंडिया के ही दो अलग-अलग स्टेट हैं, तो दोनों में जो है क्या डिफरेंस है, दोनों की जो ज्योग्राफिकल और सोशल जो भी कंडीशंस है वो कैसे अलग है। तो वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके बताइए और अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.